हाँ।
गवर्नमेंट एम्प्लॉई भी क्या?
जुड़ सकते हैं। सभी लोग जुड़ सकते हैं क्योंकि ये एक मिशन है राइट? और ये ऐसा मिशन है कि इस देश को बदल देगा। एकदम क्रांतिकारी मिशन है ये।
जी जी जी।
ये यदि हम सब लोग जुड़ गए तो इस देश के सभी राजनेता माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सहित माननीय गृह मंत्री समेत सभी राजनीतिक पार्टियों के सभी राजनेता जिसमें वह लोग भी सम्मिलित होंगे जो दो दो तीन तीन चार चार पाँच पाँच छह छह सात सात आठ आठ बार के विधायक सांसद और मुख्यमंत्री रहे हैं और जिनका अपने बारे में ये मानना है कि चुनाव लड़ना चुनाव जीतना मंत्री और मुख्यमंत्री बनना उनकी बापौती है राइट?
जी, जी, जी।
और इन उनकी बापौती उनके बाद उनके बच्चों की भी बापौती है।
जी जी
ऐसे समस्त बापौती वाले विधायक सांसद मंत्री और मुख्यमंत्री भी उभरते हुए चंद्रगुप्तों से पराजित होंगे। तो ये चंद्रगुप्त चाणक्य ये सब बात आपको कुछ कुछ समझ में आई हो तो बताइए नहीं तो फिर मैं आपको थोड़ा समझाऊं।
नहीं नहीं मैं जानता हूँ सर मैं इतिहास पढ़ा हूँ।
नहीं इतिहास नहीं ये तो इस ये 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 हाँ, ये अलग ये अलग कॉन्सेप्ट है इसमें चंद्रगुप्त का।
हाँ जी।
चंद्रगुप्त हाँ का देखिए चंद्रगुप्त और चाणक्य का जो कॉन्टेक्स्ट लिया गया है वो बहुत महत्वपूर्ण है राइट यदि हम देखें तो चंद्रगुप्त का जो है चाणक्य का एक दिव्य स्वप्न था कि वो अखंड भारत का निर्माण करेगा मगध को ध्वस्त करेगा क्योंकि मगध का जो नरेश है वो बहुत ही बाइजात फराबी और बहुत ही मक्कार बदमाश इंसान है जैसे आज के राजनेता हैं वो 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 उस समय के मगध नरेश को रिप्रेजेंट करते हैं ठीक है ना?
हाँ, जी, जी। हाँ हाँ
राइट अच्छा और जो चाणक्य था उसने एक अपनी चोटी खोल दी थी कि अब जो है ये हाँ। चोटी मैं तभी बांधूँगा जब तक ऐसे इस मक्कार को जो है ना ठीक नहीं कर दूँगा इसको डिथ्रोन नहीं कर दूँगा राइट और हाँ, उसने उसने एक अखंड महाभारत जो आज के भारत से बहुत बड़ा था जिसकी सीमाएँ आज से कम से कम डेवड़ी और दुगनी थी वो ऐसे महाभारत का ऐसे अखंड भारत का जो है दिव्य स्वप्न चाणक्य ने देखा था राइट? और उसने इस काम के लिए चंद्रगुप्त को पहचाना जो कि उस समय ग्वाले के भेष में था राइट? क्योंकि उस उसके पिताजी की तो संपत्ति जो उसने छुड़ा ली थी और उसकी हाँ माँ उसकी माँ को दासी बना लिया था राइट?
हाँ जी जी।
तो एक ग्वाले को फिर चाणक्य ने तरासा और उसे सम्राट बनाया राइट? तो चंद्रगुप्त और चाणक्य दोनों ही अखंड जो है भारत के लिए जो है टोटली डिवोटेड व्यक्ति थे राइट?
जी जी।
और सम्राट चंद्रगुप्त सम्राट होने के बावजूद भी।
दो चीज़ों से बंधा हुआ था, अखंड भारत के दिव्य स्वप्न से और अपने गुरु चाणक्य से।
जी।
ये कॉन्सेप्ट भी उसी तरीके से है कि अपराध मुक्त भारत 21 विधाओं के सहित जो है इस देश में महापरिवर्तन की बात कर रहा है।
जी।
और इसके लिए टेक्नोलॉजी और इसके लिए मॉडल डेवलप्ड कर लिए गए हैं और ये ज़मीन पे उतरने से कोई नहीं रोक पाएगा क्योंकि इसमें पाँच पैसे खर्च नहीं होना।
जी। जी।
और इसमें जो चंद्रगुप्त बन रहा है वो कौन बनेगा?
जी जी।
जो अधिक से अधिक लोगों को, वहाँ तो जो ना तलवार चला के लड़ने वाले को चंद्रगुप्त कहेंगे। यहाँ का चंद्रगुप्त जो है तलवार से नहीं लड़ रहा है, जवान से लड़ रहा है।
जी। हम्म,
वो लोगों को रीच आउट कर रहा है, लोगों को जोड़ रहा है और जो मध्य प्रदेश की स्थिति में 230 लोगों को जोड़ मतलब 230 ऐसे लोग जो सबसे अधिक लोगों को जोड़ेंगे, उन्हें चंद्रगुप्त कहा जाएगा।
जी। जी जी। जी।
किसको चंद्रगुप्त कहा जाएगा?
हाँ जी जोड़ेंगे वही चंद्रगुप्त होगा।
जो नहीं नहीं, अधिक से अधिक लोगों को जोड़कर जो मेरिट लिस्ट में आएँगे, मेरिट लिस्ट में जो आएँगे 230 लोग ऊपर के, वो चंद्रगुप्त कहलाएँगे।
अधिक से अधिक जोड़ हाँ जी बराबर।
फिर CrimeFreeBharat में Maithili Sharan Gupta का प्रतिनिधि मिश्रा जी उसके पास पहुंचेगा, ठीक है ना, और उसको चंद्रगुप्त का सर्टिफिकेट देगा और दूसरी जेब से निकाल के विधायक का टिकट दे देगा।
जी जी। जी। जी जी।
अब अब बहुत महत्वपूर्ण बात है जो समझने की है।
जी जी।
आपके जो है ना बाकी राजनीतिक दल क्या कर रहे हैं, अपने आदमी को कह रहे हैं भैया ये हमारा विधायक है, इसको वोट दे देना, मैं तुमको फ्री भी दे दूँगा, ये दे दूँगा, वो दे दूँगा, मूर्ख बना रहे हैं, राइट।
जी। जी बराबर
Maithili Sharan Gupt क्या कह रहे हैं कि भैया ये आपका ही आदमी है, ये CrimeFreeBharat और इक्कीस लक्ष्यों से बंधा हुआ और समर्पित व्यक्ति है, राइट, ये मेरिट लिस्ट में आया है, ये आपका आदमी है, ठीक है ना।
जी जी जी।
अच्छा, अब उस अपने आदमी चंद्रगुप्त से क्या कह रहा है, भाई साहब आपने वो हमने टिकट दे दिया, आपने नामांकन भर दिया और आप प्रत्याशी हो गए, करेक्ट, आप क्या बन गए, प्रत्याशी हो गए, ठीक है ना।
जी जी। जी। जी जी जी। जी। जी
प्रत्याशी होने के बावजूद भी आपको पब्लिक को ये नहीं जाहिर करना है कि आप प्रत्याशी हैं। तो मिश्रा जी आप मुझसे पूछना चाहेंगे कि भैया यदि हम ये भी जाहिर नहीं करेंगे तो फिर हम जीतेंगे कैसे, जीतेंगे कैसे, राइट।
जी। हाँ तो कैसे कैसे जी जी
तो उसको जीतने का जो है, जो गुरु मंत्र है, वो सदस्य की शपथ में है। अब मैं आपको सदस्य की शपथ समझाता हूँ।
जी
सदस्य की शपथ का जो संचित शपथ है, वह तो लंबी चौड़ी तीन पेज की शपथ है, लेकिन जो संचित शपथ है उसका तीन हिस्से हैं, राइट।
जी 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 समझ
उसका पहला हिस्सा ये है कि देखो भाई, मैं भारत माता की शपथ लेता हूँ कि मेरी सोच, क्षमता, पारिवारिक परिस्थितियों के कारण मैं पर्दे के पीछे रहूँगा।
जी
मतलब CrimeFreeBharat का सदस्य जो है धनुर्धारी नहीं है।
जी
वो कह रहा है नहीं भैया मैं तो डरा हुआ इंसान हूँ, इन दुष्ट राजनेताओं ने हमें अपंग बना के रखा है, मैं डरा हुआ इंसान हूँ, मैं साधारण सदस्य हूँ और मैं पर्दे के पीछे रहूँगा, राइट।
जी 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 जी
और पर्दे के पीछे रह के दस लोगों को प्रतिदिन के हिसाब से नौ दिन में नब्बे लोगों को जोड़ने का संकल्प लेता हूँ और यथाशक्ति कोशिश करूँगा कि जोड़ लूँ, राइट?
जी। जी।
मतलब वो भी नहीं है कि नहीं जोड़ पाए तो पहाड़ नहीं गिरने वाला है, ठीक है ना?
जी जी। जी जी जी।
मैं यथाशक्ति प्रयास करूँगा कि नब्बे लोगों को दस दस के हिसाब से जोड़ लूँ, राइट? अब इसका सेकंड पार्ट है जो शपथ का, वो कह रहा है मैं भारत माता की शपथ लेता हूँ कि CrimeFreeBharat YouTube channel को सब्सक्राइब करके एक वीडियो देखूँगा जिससे हमारी हताशा, निराशा, बेबसी और डिप्रेशन जो वर्तमान माहौल में पैदा कर दी है कि आदमियों को सुसाइड करना पड़ रहा है, उससे अपने आप को उबारने के लिए और अपने ऊर्जा के लेवल को उत्तरोत्तर बढ़ाने के लिए मैं एक video CrimeFreeBharat YouTube channel का प्रतिदिन ज़रूर देखूँगा।
जी। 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 जी जी। जी।
ये भी शपथ का हिस्सा है, क्योंकि चारों तरफ़ इतनी निराशा और बेबसी है इस दुष्ट व्यवस्था के कारण कि आदमी को आ, कहीं राहत नहीं दिखती है।
जी।
हर व्यक्ति के पैर में बीमारी फटी हुई है। ये बात मानते हैं कि नहीं मानते हैं?
जी। जी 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 बराबर है।
अब अब इसका तीसरा हिस्सा है, वो सबसे महत्वपूर्ण है, जो कह रहा है कि हम में से जो सब लोगों के बीच में जाएँगे, संगोष्ठियाँ करेंगे और अपने आप को मेरिट लिस्ट में आकर चंद्रगुप्त स्थापित करेंगे, ऐसा व्यक्ति जो हमारे क्षेत्र का चंद्रगुप्त बनेगा, मैं छत पे जाऊँगा, थाली बजाऊँगा, दीपक जलाऊँगा और उसका जो है उद्घोष करूँगा कि मेरे चंद्रगुप्त जो है ना टी एस मिश्रा हैं और मैं उन्हें संकल्प, शपथ, उद्घोष, गगनवेदी उद्घोष के माध्यम से विजयी बनाऊँगा।
जी। जी।
अब बताइए, जब 80 परसेंट नाइन्टी परसेंट मतदाता छत पे चढ़ जाएँगे और जब ये उद्घोष कर रहे होंगे कि टी एस मिश्रा हमारे चंद्रगुप्त हैं और मैं उन्हें संकल्प से विजयी बनाऊँगा, तो मिश्रा जी मुझे ये बताइए, पड़ोसी पूछेंगे कि नहीं पूछेंगे भैया आप लोग कर क्या रहे हो, हाँ या नहीं
जी। हम्म हम्म। जी। फैक्ट है सर।
पूछेंगे। और जब आप उनको विस्तार में समझाएँगे कि भैया ये बड़ी अद्भुत चीज है, ये जितनी भी दुष्टता है आपके पास में, जो मक्कारी, हरामी, बदमाशी की गई है, जो गुलामों के नियम इन दुष्ट राजनेताओं ने आपके ऊपर थोप के रखे हैं, और ये इतने दुष्ट हैं कि जो 40-45 साल नौकरी करेगा उसे साले पेंशन नहीं देंगे, और खुद दुष्ट जितनी बार शपथ लेंगे उतनी बार पेंशन लेंगे।
सही बात। हम्म।
इतनी मोटी खाल के लोग हैं।
फैक्ट है सर। हम्म।
ये जो है आपके आगे चल के रूल्स में ऐसे घटिया परिवर्तन लाएँगे जिससे शासकीय सेवा के अच्छे लोग जो है वो उठ के जो है देश के सुधार के और देश के लिए काम ना कर पाए। ऐसा जो है नियमों में प्रावधान करेंगे जो कि नियम विरुद्ध होगा, राइट?
जी जी जी।
और ये इतने दुष्ट हैं कि इस देश में चपरासी बनने के लिए साक्षर होना भी ज़रूरी है, साचरित्र होना भी ज़रूरी है है कि नहीं है? और यदि चप, चपरासी जैसे छोटी पद के लिए भी पुलिस ने यदि नेगेटिव रिपोर्ट दे दी तो मिश्रा जी मुझे बताइए उसको चपरासी की नौकरी मिलेगी क्या?
बराबर है।
नहीं मिलेगी नहीं मिलेगी।
नहीं होगा पुलिस वेरिफिकेशन।
तो इसके बारे में पिछले आठ वर्षों में तीन पीआईएल सुप्रीम कोर्ट में लगी हैं और उसका मजनून यही था कि भैया जब चपरासी के लिए साक्षर और साचरित होना चाहिए, पुलिस की रिपोर्ट नेगेटिव आ जाएगी तो आप नौकरी नहीं देंगे। तब फिर जो है ये हमारे राजनेता अनपढ़, गवार, बाहुबली, दल बदलू, भ्रष्ट, चरित्रहीन और अपराधी क्यों? ये सभी आभूषण है ना इनके पास।
जी जी जी।
मतलब आज के राजनेता ये पाँच छह जितने भी हमने उनके एडजेक्टिव बताए हैं उसको क्वालिफाई करते हैं या नहीं करते हैं?
बराबर करते हैं।
तो वो जो है कह रहे हैं, क्या क्या कह रहा है? सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा कि मैं तीनों पीआईएल से अलग अलग तीन पीआईएल अलग अलग थी, तीनों में उन्होंने पीआईएल कर्ता से सहमति ज़ाहिर की, राइट? और कहा कि भाई साहब ये पार्लियामेंट का अधिकार क्षेत्र है तो मैं पार्लियामेंट से निवेदन करता हूँ कि एक लाइन का संशोधन कर दिया जाए पीपल्स रिप्रेजेंटेटिव एक्ट 1950-51 में।
जी।
और वो लाइन ये है कि आपराधिक रिकॉर्ड के व्यक्ति को टिकट की पात्रता नहीं होगी।
जी।
आपका काम हो गया हो गया कि नहीं हो गया?
जी। बराबर।
इन आठ आठों सालों में नरेंद्र मोदी ही हमारे प्रधानमंत्री थे। आज उनके पास लोकसभा में भी मेजोरिटी है और राज्यसभा में भी मेजोरिटी है। लेकिन दुष्टता देखिए आप कि इन्होंने जो है अच्छे चरित्र के लोगों की बजाय दुष्टों को ही टिकट दिए।
जी।
आपको मालूम है, हम आंकड़ों से अब आपको समझाएँगे। देखिए, जो अभी वर्तमान पार्लियामेंट है 2019 से 2024 का, जो मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट ने अपने एफिडेविट दिए हैं, उसके हिसाब से 44 परसेंट मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट जो है वो क्रिमिनल रिकॉर्ड के हैं, राइट?
जी जी जी। जी।
हालाँकि एक पीआईएल ये भी लगी है कि ये एफिडेविट झूठे हैं, मतलब वास्तविकता में इस, इससे भी ज़्यादा लोग जो है आपराधिक रिकॉर्ड के हैं।
जी।
लेकिन जब तक वो पीआईएल डिसाइड नहीं होती है, लेस प्रिज्यूम के जो उन्होंने एफिडेविट दिया वो सही है, तो 44 परसेंट मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट आपराधिक रिकॉर्ड के हो गए, राइट? अब जो है पिछले वर्ष उत्तर प्रदेश का चुनाव हुआ तो उसमें ये संख्या बढ़ के 51 परसेंट हो गई है।
बराबर।
उत्तर प्रदेश की विधानसभा में 403 सदस्य हैं, उनमें से 205 जो है आपराधिक रिकॉर्ड के हैं। अब कमाल देखिए इस वर्ष क्या हुआ, 10 मई को कर्नाटका का चुनाव हुआ और उसमें ये संख्या बढ़ के 55 हो गई।
जी।
अब ये दूसरा राजनेता मध्य प्रदेश में साठ पैंसठ तक तो ले ही जाएँगे इसे।
हम्म हम्म।
बराबर।
जब जब अपराधी ही चारों तरफ़ से होंगे तो डंडा इनका होगा, तंत्र इनका होगा और चूतड़ हमारा होगा।
जी जी जी।
और ये बेहद ही मोटी काल के घटिया लोग हैं, है कि नहीं है?
हाँ फैक्ट है सर ये है।
तो अब आप ये बताइए, क्या भारत के हर नागरिक को इक्कीस महालक्ष्य जो कि देश को परिवर्तित करने वाले हैं, जो कि गुलामी के जो नियम कानून को आमूल चूल परिवर्तन कर रहे हैं, जो आपकी शासकीय व्यवस्था में जो अभी गुलामी है, आपको मालूम है जिस नौकरी को आप कर रहे हैं वो गुलामी की नौकरी है।
जी। जी।
इस बात का एहसास है?
है ना सर गुलामी है।
और आपकी गुलामी के आपको मालूम है फोर फंडामेंटल जो है ना प्रिंसिपल क्या है जिसके कारण आप गुलाम हैं?
हम्म।
पहला है आपकी एसीआर आपकी बॉस लिख रहा है।
हम्म।
दूसरा है आपके दूसरा है कि आपके आपका जो
हाँ वही ना पूछा सर जी। मगर उसमें भी ये भी तो है कि कहीं आप कुछ कर भी नहीं सकते हैं।
मैं वही कह रहा हूँ। नंबर टू आपका जो प्रमोशन है ये प्रोसेस कर रहा है इतने दुष्ट हैं कि आपके यदि आपको पसंद नहीं करेंगे तो आपके खिलाफ झूठी कुछ भी कंप्लेंट अप्लेंट करा के आपको जो है ना जाँच वाँच के नाम से फंसा के आपको प्रमोशन नहीं लेने देंगे।
जी।
यदि आपका रिकॉर्ड ठीक है तो भी राइट?
जी।
नंबर तीन इनके हाथ में पद जो है आपकी पदस्थापना है राइट?
जी जी सर।
और चौथा कंडक्ट रूल से बंधे हुए हैं ये चाहे दुष्ट हों चाहे व्यभिचारी हों चाहे भ्रष्ट हों ये जो भी बात कहेंगे यदि उसको मानने के लिए आप कंडक्ट रूल के तहत जो है बाध्य हैं और यदि आप नहीं मानेंगे तो ये दुष्ट लोग आपको सस्पेंड कर देंगे आपकी नौकरी खा जाएँगे आपके बच्चों को कहीं का नहीं छोड़ेंगे।
हम्म
ये चार मुख्य कारण है कि नहीं है आपकी गुलामी के?
हम्म। बराबर है।
चार कारण हैं। आप बताओ CrimeFreeBharat उल्टा कह रहा है। वो कह रहा है कि भाई हम ये पूरी व्यवस्था को पारदर्शी बना देंगे अकाउंटेबल बना देंगे संवेदनशील बना देंगे और हमारे अधिकारी जो ऊँचे ऊँचे पदों पर बैठे हैं, जो अभी दुष्टता कर रहे हैं, इन राजनेताओं के चरण सेवक हैं, यह जो है सही समय पर सही निर्णय लेंगे और यदि ऐसा नहीं करेंगे तो उन्हें लाखों में जो है कंपनसेशन देना पड़ेगा, जो उनकी औकात के बाहर होगा।
जी।
राइट?
जी। जी जी जी।
और शासकीय सेवा से भी गुलामी गायब हो जाएगी। आप बताइए, जो हमने आपको नई व्यवस्था बताई है, हर कोई अपनी हंड्रेड परसेंट एनर्जी काम में लगाएगा कि नहीं लगाएगा?
बराबर लगाएगा सर।
उसका सिर जो है हमेशा सम्मान से ऊँचा रहेगा कि नहीं रहेगा? वो किसी का गुलाम नहीं रहेगा।
रहेगा
राइट?
जी।
और उसे हमेशा ये लगेगा कि वो देश हित का काम कर रहा है। अभी तो उसको कंफ्यूज रहता है कि हम किस काम किसके लिए कर रहे हैं।
जी।
और जब वो लगता है कि इन हमारी दुष्टता में ये लोग भी जो है ना खूब नहा धो रहे हैं तो उसे लगता है थोड़ा सा हम भी नहा लेते हैं। तो वो भी भ्रष्टाचार की गंगा में जो है ना गोता लगाने लग जाता है। लगाने लग जाता है कि नहीं लगाने लग जाता है?
जी लग जाता है लग जाता
अच्छा अब मैं आपसे जो है ना मिश्रा जी दूसरी बात ये पूछना चाहूँगा और बड़े ध्यान से पूछना चाहूँगा कि जो आप जो शासकीय सेवक की 2004 के बाद पेंशन बंद की गई है, जानते हो ये साजिश है?
जी। हम्म।
जानते ये साजिश क्यों है?
जी।
ये Maithili Sharan Gupta जैसे मूर्ख लोग जो है कहीं अपनी स्पाइन कॉर्ड को सीधा ना रख पाए, उन्हें अपने भविष्य की चिंता सधाती रहे और वो सभी लोग जो है कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार की नदी में गंगा में नहाने लगे तो फिर किसी की औकात नहीं होगी कि इन दुष्टों को ललकारे।
हम्म
इसलिए आपकी पेंशन बंद की गई है और कोई कारण नहीं है।
जी जी। जी।
आपको कोई दूसरा कारण समझ में आता है क्या? मुझे कोई दूसरा कारण समझ में नहीं आता।
नहीं नहीं कुछ नहीं कोई नहीं है कोई नहीं है।
यही कारण है ना?
हाँ।